नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो हाल ही में India, Sri Lanka और Maldives के बीच में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और अहम trilateral exercise दोस्ती को कंडक्ट करवाया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं biennial trilateral exercise Dosti underway for stability of the Indian Ocean region. ये खबर आपके सामने है, इकोनॉमिक टाइम्स की 22 नवंबर को खबर सामने आई थी। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं। ऑल्सो डिस्कस करूंगा कि ये वाली जो exercise है इसकी अहमियत बेसिकली यहां पर क्या है। आप यहां पे ये भी देख सकते हैं India इन Sri Lanka का जो आपका ट्वीट है, strengthening friendship and achieving enhanced interoperability, Coast Guards of India, Sri Lanka and Maldives begun the trilateral exercise Dosti in Male from today. तो इसमें बेसिकली India के कोस्ट गार्ड ने हिस्सा लिया था और बाकी दोनों कंट्रीज के भी कोस्ट गार्ड ने यहाँ पे हिस्सा लिया था। आप ये भी देख सकते हैं 24 नवंबर की ये बात है कि five day biennial exercise Dosti between Maldives, India and Sri Lanka concludes today. ये वाली खबर आपके सामने आई है 24 नवंबर को। तो बेसिकली ये कुल मिला के आपकी 5 दिन चली थी ये पूरी की पूरी exercise, जिसकी कंक्लूजन जो हुई है वो 24 नवंबर को हो चुकी है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. इसके अलावा आपको बताना चाहूंगा कि Unacademy आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर लेकर आया है, जिसमें कि आपको 10% का डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा यूजिंग my referral code, लेकिन साथ ही में आपको 2500 रुपीस का फ्लैट डिस्काउंट दे रही है Unacademy only for these particular 5 days, जिसमें अगर आप लोग एक साल का कोर्स लेते हैं तो कॉम्बो आपको पड़ता है 55,000 का, दो साल का कोर्स लेते हैं तो 79 का, और तीन साल का कोर्स लेते हैं तो 96,000 के आसपास का आपको कोर्स पड़ता है। इसमें आपको अगर ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हैं तो इसमें कई सारे एडेड बेनिफिट्स मिलेंगे, मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और 20 बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। इतना ही नहीं, साथ ही में आपको जो कंप्लीट टेस्ट सीरीज है ऑप्शनल की और प्रीलिम्स और मेंस की सारी की सारी completely free of cost available करवाई जाएगी। राइट गाइस, सो ये आपका 15वां एडिशन था of the biennial trilateral coast guard exercise Dosti, जिसमें India, Maldives और Sri Lanka ने हिस्सा लिया था। 2021 marks 30 years since these exercises were first launched, यानी कि इनका जो लॉन्चिंग है फॉर्मली 1991 में किया गया था और 2021 बेसिकली मार्क करता है कि इस पूरे के पूरे exercise को आज तीन साल, तीस साल हो चुके हैं और इसका जो 15वां संस्करण है वो इस साल होल्ड किया जा रहा है। India की कोस्ट गार्ड की जो वेसल्स थी ICGS Vajra, ICGS Apurva, they joined the Sri Lanka coast guard SLCGS Suraksha for the 5 day exercise which was started on November 20th. दोस्ती की अगर बात मैं करूं, इसकी जो लॉन्चिंग थी as, as I told you already 1991 में करी गई थी। शुरुआती टाइम पे ये वाली एक्सरसाइजेस बेसिकली बायलेटरल थी, जिसमें कि India और Maldives के जो Coast Guards हैं इनको यहाँ पे इन्वॉल्व किया गया था। लेकिन 2012 में बेसिकली Sri lanka को भी इन पर्टिकुलर एक्सरसाइजेज में एड ऑन करवा दिया गया था और तब से लेकर अब तक ये आपकी एक trilateral exercise बन चुकी है। तो ध्यान रखेंगे कि ओरिजिनली ये एक बायलेटरल exercise थी, लेकिन आफ्टर सम टाइम Sri lanka को ऐड किया गया था, जिसके बाद ये trilateral exercise बन चुकी है। इस पर्टिकुलर exercise की अहमियत को बताते हुए जो India का हाई कमीशन है Maldives में, उसने कहा the aim of the India Maldives Sri Lanka trilateral exercise Dosti is to fortify the friendship, enhance mutual operational capability and exercise the interoperability and to build cooperation between the coast guards of Maldives, India and Sri Lanka. यहाँ पर इन्होंने ये भी लिखा कि Maldives और Sri lanka जो है ये दोनों ही नई दिल्ली के लिए बहुत ज़्यादा रणनीतिक अहमियत रखते हैं। खास रूप से हमारे जो समुद्री सुरक्षा को लेके इंटरेस्ट है वहां पर दोनों की भूमिका काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पर इसकी भूमिका को समझने के लिए हम लोग बेसिकली आपके सामने कुछ कमेंट्री पेश करने वाले हैं जो कि डॉक्टर गुलबीन सुल्ताना के द्वारा दी गई है। ये एक रिसर्च एनालिस्ट हैं India में, जो आईडीएसए है, Manohar Parrikar Institute for Defence Studies and Analysis है, वहां पर काम करती हैं। इन्होंने कहा India does have these kinds of military exercises with other countries, sometimes it is multilateral, sometimes it is trilateral. ये वाली exercise इन्होंने ये भी बोला कि काफी साल तक ये केवल बायलेटरल होती थी, लेकिन अब ये trilateral हो चुकी हैं। इन्होंने यहां पर कहा कि ये वाली जो आपकी एक्सरसाइजेज हैं they help during the joint operations and missions which are undertaken by countries and also help enhance the interoperability. Obviously बात है कि जब आप इस तरह के अभ्यास करते हैं तो आगे जाके जो आपके संयुक्त ऑपरेशंस होते हैं, जो आपके संयुक्त मिशंस होते हैं, वहां पर एक दूसरे की हेल्प आप लोग कर सकते हैं। मोर इंपॉर्टेंटली इंटरऑपरेबिलिटी भी यहाँ पे, यहाँ पे काफी स्ट्रेंथन होती है, यानी कि आज मान लीजिए आपको कल को, अ, अ, सडनली Sri lanka की जो, अ, Coast Guard है उसकी हेल्प चाहिए, अगर आपकी पहले बातचीत हो रखी है, पहले आपने कभी मिलकर सैन्य अभ्यास किया होगा, तो उस केस में आप एक दूसरे की हेल्प यहाँ पे कर पाएंगे। Same goes for Maldives also, when अगर कल को India को Maldives की हेल्प पड़ती है तो वहां पर वो वाली हेल्प हमें मिल सकती है। इसमें साथ ही में इन्होंने ये बताया कि मान लीजिए कल को कोई मैरीटाइम एक्सीडेंट हो जाता है या फिर कल को कोई इकोलॉजिकल डिजास्टर हो जाता है, something like an oil spill. आपने सुना होगा हाल ही में Sri lanka के पास में एक ऑयल स्पिल हुआ था, ठीक है। अगर ऐसी चीजें होती हैं उस केस में sometimes the coast guard of one nation can not tackle it alone. ऐसे केसेस में मल्टीपल जो आपके नेशंस के Coast Guards होते हैं वो मिलकर के एक दूसरे की हेल्प करके इस तरह की आपदाओं को प्रिवेंट भी कर सकते हैं और कल को अगर हो जाती है तो उसमें अच्छा रेस्क्यू ऑपरेशन भी यहाँ पे कैरी आउट कर सकते हैं। साथ ही में इन्होंने कहा कि these exercises help develop a better understanding of the other nations coast guard operations. इसके साथ ही में maritime security is a kind of thing where you need cooperation and one nation one coast guard can't do much. In fact इन्होंने बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट बोला, किया, जो मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है कि बेसिकली कभी कभार क्या होता है कि एक नेशन के पास एक पर्टिकुलर लिमिट होती है, वो अपने ईईजेड के बाहर जाकर काम नहीं कर सकता है, राइट। तो वहां पर आपको बाकी नेशंस की हेल्प चाहिए पड़ती है और ऐसे केसेस में अगर आपके आसपास की नेशंस के साथ आपकी जो बॉनहोमी है वो बेहतरीन है, उस केस में वो आपकी हेल्प करने में हमेशा ही आगे आते ही आते हैं। हेंस ऐसी एक्सरसाइजेस काफी बड़ा रोल प्ले कर देती हैं। ये तो थी ये ब्रीफ सी वीडियो रिगार्डिंग दी मल्टीलेटरल आपकी जो exercise है दोस्ती। अगर आप इसके बारे में थोड़ी और जानकारी लेना चाहते हैं तो ये वाले आर्टिकल को रेफर कर सकते हैं। इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल आया था, importance of India, Maldives and Sri Lanka trilateral exercise Dosti, ये खबर सामने आई थी ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को। दोस्तों वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं, लेकिन जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग मुझसे मॉडर्न India पढ़ना चाहते हैं तो एमसीक्यूज फॉर्मेट में हम लोग आपके लिए कुछ क्लासेस को रन कर रहे हैं। इन क्लासेस को जाकर आप लोग देख सकते हैं Unacademy ऐप के ऊपर। थर्ड क्लास इसकी होने वाली है ट्वेंटी सेवन नवंबर चार बजे दोपहर में। इसका लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। इसके अलावा आने वाले रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है इस particular UPSC CSE mega combat में यूजिंग my code ANIUPSC, जिसमें कि आपको काफी सारे रिवॉर्ड्स देखने को मिलेंगे। आईपैड मिनी, सैमसंग के tablets, Fitbit watches, Amazon vouchers, ये काफी सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। एंड वंस अगेन आपको बता दूं कि अगर आप लोग Unacademy का कोई भी कोर्स खरीदना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए कोड का इस्तेमाल करते हुए आपको डिस्काउंट्स के साथ साथ कई सारे और बेनिफिट्स मिलेंगे। और इतना ही नहीं, कई सारे बैचेस हैं जो कि बेसिकली शुरू हो चुके हैं चौबीस नवंबर को। इसमें हिस्सा लेना बिल्कुल ना भूलें। मेरे द्वारा भी आपको ये वाली चीजें अवेलेबल करवाई जाएंगी। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.